Hello friends, welcome to Gk Notes. आज हम थोड़ी सी चर्चा करेंगे वार्षिक प्रशासनिक रिपोर्ट, एनुअल एडमिनिस्ट्रेटिव रिपोर्ट के बारे में, जो 2018-19 की रिपोर्ट लेटेस्ट है उसके बारे में चर्चा करेंगे। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि कृषि एवं पशुपालन की ये सीरीज चल रही है, ये आपको कंप्लीट करवाई जाएगी बहुत ही जल्दी से, ठीक है। तो देखो 2018-19 में रिपोर्ट आई थी, हर साल रिपोर्ट आती है, लेकिन हमने पशु गणना पढ़ी थी। पशु गणना की रिपोर्ट कौन सी पढ़ी थी? 20वीं पढ़ी थी। कब आई थी? 2019 में। ये हर 5 साल बाद होती है, ठीक है। और ये वार्षिक प्रशासनिक रिपोर्ट जो हरियाणा का पशुपालन एवं डेयरी विभाग निकालता है, ठीक है। और पशुपालन और डेयरी मंत्री कौन है? जेपी दलाल, लोहारू विधानसभा से, ठीक है। अब देखो 2019 में रिपोर्ट आई, कौन सी रिपोर्ट थी ये? 52वीं, ठीक है। और जिसके तहत हमें पता चला कि दो आठ सात नौ अट्ठाईस सौ उनासी पशु संस्थाएं, पशु स्वास्थ्य विभाग, प्रजनन विभाग, ये अन्य गतिविधियों हेतु कार्यरत रही हैं। कितनी संस्थाएं काम कर रही हैं? 2879, ये याद रखना। और पशुधन बीमा योजना कब आई थी ये बता दो आप। पशुधन बीमा योजना 29 जुलाई 2016 को। 29 जुलाई 2016 को कौन सी योजना आई थी? पशुधन बीमा योजना। उसके बाद इसको जोड़ा गया पंडित दीनदयाल उपाध्याय सामूहिक पशुधन बीमा योजना, सामूहिक पशुधन बीमा योजना ये कब आई है? अभी 2021 में ही आई है। तो जिसके तहत पांच बड़े पशु, पांच बड़े पशु के लिए 100 रुपये प्रीमियम लगेगा और 50 छोटे पशु के लिए 25 रुपये, जिसके तहत भैंस में अस्सी हज़ार रुपये मिलेंगे और गाय के भी अस्सी, अस्सी हज़ार रुपये मिलेंगे। भैंस के 88,000 मिले, मिलते हैं और घोड़े के चालीस हज़ार रुपये मिलते हैं। तो ये कौन सी योजना है? पंडित दीनदयाल उपाध्याय सामूहिक पशुधन बीमा योजना। ये 2021 में ही आई है, शायद अप्रैल 2021 होगा। अगर इसकी एग्जैक्ट डेट आपको पता है तो कमेंट में मुझे बता देना, ठीक है। पशुधन बीमा योजना कब आई थी? 29 जुलाई 2016 को। वार्षिक प्रशासनिक रिपोर्ट ये कौन सा विभाग निकालता है? हरियाणा का पशुपालन एवं डेयरी विभाग निकालता है, ठीक है। इस चीज़, इसके बारे में बस इतना ही याद रख लेना, काफ़ी रहेगा। इसको उससे रिलेट मत कर देना कि ये पशु गणना थी। पशु गणना अलग चीज़ है, वो हर 5 साल बाद आती है, और ये क्या है, हर वर्ष आती है हरियाणा में एनुअल एडमिनिस्ट्रेटिव रिपोर्ट। और ये 2018-19 की बात है। इसकी पूरी पीडीएफ पड़ी है साइट पर, बहुत ज़्यादा बड़ी है इसलिए उसको पढ़ना की ज़रूरत नहीं है। अब देखो आगे कुछ एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक, एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक, पशुओं के गर्भकाल और जीवन काल के बारे में हम थोड़ा सा बात करेंगे। अब देखो ध्यान से कि हाथी का गर्भकाल क्या है, जीवन काल क्या है, ये आप इस सीरीज में लिख लेना, इसको याद करने के लिए एक सीरीज में लिख लेना, क्योंकि हाथी सबसे बड़ा होता है साइज में, वजन में भी, ऊंट, फिर उसके बाद ऊंट, फिर घोड़ा, फिर फिर गधा, फिर घोड़ा, भैंस, गाय, बाघ, बकरी, सुअर, कुत्ते, ये साइज के हिसाब से छोटे होते जा रहे हैं। उसी तरह उनका गर्भकाल भी, जिसका जितना बड़ा साइज होगा उसका गर्भकाल उतना ही ज़्यादा होगा। तो सबसे ज़्यादा गर्भकाल किसका होता है? सबसे ज़्यादा गर्भकाल होता है हाथी का, 624 दिन। ठीक है, तो 624 दिन हाथी का गर्भकाल होता है। ऊंट का गर्भकाल कितना होता है? ऊंट का गर्भकाल होता है 400 दिन, 400 दिन होता है ऊंट का गर्भकाल। गधे का गर्भकाल कितना होता है? गधे 365 दिन गधे ही रहते हैं, यानी गधा 365 दिन गधा ही रहता है, तो 365 के दिन आ जाएगा गधे का गर्भकाल। ठीक है, और घोड़े का गर्भकाल कितना होता है? 330 दिन। भैंस का गर्भकाल मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा, 330 दिन होता है। कई कई जगह 310 से लेकर 330 दिन तक भी बताया जाता है, कोई बात नहीं। गाय का गर्भकाल कितना होता है? सॉरी, भैंस का गर्भकाल कितना होगा? 310 दिन। और गाय का गर्भकाल कितना होता है? दो सौ चौरासी दिन, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे चलता है। बाघ का गर्भकाल कितना होता है? बाघ का गर्भकाल होता है, बाघ और बकरी एक जैसे ही गर्भकाल होते हैं, 155 दिन, और बकरी के एक सौ इक्यावन दिन, डेढ़ सौ दिन भी आ जाता है। सुअर 114 दिन, और कुत्ते क्षेत्रों में रहते हैं, क्षेत्र से याद रखना तिरसठ, तो कुत्ते का गर्भकाल कितना होता है? तिरसठ दिन। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है कि हाथी का गर्भकाल कितना होता है, 624 दिन। ये भी सीक्वेंस से घटते ही जा रहे हैं, आप ध्यान से इनको देखोगे तो आपको पता चलेगा 624, फिर 400, 365, 330, 310, 284, ये घटते क्रम में है और ये भी साइज से घटते क्रम में है। तो इसको आप अपनी तरफ से कुछ भी ट्रिक बना के याद रख लेना। जैसे कुत्ते, कुत्ते कहाँ पर रहते हैं? क्षेत्रों में, क्षेत्र से याद रखेंगे तिरसठ। ठीक है, इनको अलग-अलग याद मत करना, एक साथ लिख के याद करोगे तो आराम से हो जाएंगे। हाथी सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा हाथी 624 दिन, सबसे कम कुत्ता हो गया तिरसठ दिन, ऊँट 400 दिन, गधे 365 दिन गधे होते हैं, घोड़े 330 दिन, भैंस 310, गाय दो सौ चौरासी। तो ऐसे आपको याद रखना है। इनका जीवन काल की बात करें तो जीवन काल कितना हो जाएगा इसका? हाथी का जीवन काल कितना होता है? 50 से लेकर 55 वर्ष, जीवन काल वर्ष में बता रहे हैं, 50 से लेकर 55 वर्ष। ऊंट का जीवन काल कितना होता है? 29 ईयर, 29 वर्ष ऊंट का जीवन काल हो गया। उसके बाद घोड़े का जीवन काल पूछ सकते हैं, घोड़े का जीवन काल कितना होता है? 50 वर्ष। भैंस का और गाय का जीवन काल 20 से 25 वर्ष होता है दोनों का। गाय और भैंस का कितना होता है? 20 से लेकर 25 वर्ष।
बकरी का जीवन काल कितना होता है? 12 से लेकर 16 वर्ष। सुअर का जीवन काल कितना होता है? सुअर सबसे लंबा जीता है 80 वर्ष। और कुत्ते का जीवन काल कितना होता है? 20 वर्ष। खरगोश का जीवन काल कितना होता है? 13 वर्ष। ठीक है, तो ये सारे जानवर हैं इंपॉर्टेंट, इनका जीवन काल आप याद रखना और इनका गर्भकाल भी आप याद रख सकते हैं। इनकी ट्रिक की वीडियो आपको यूट्यूब पे बहुत मिल जाएंगी, आप वहाँ से भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। स्पेशल ट्रिक की वीडियो भी मिल जाती है याद करने की, बाकी आप अपनी तरफ से जैसे भी ट्रिक बना के याद कर लेना। तो ये हो गए इनके गर्भकाल और जीवन काल। सुअर प्रजनन केंद्र कहाँ पर स्थित है? सुअर प्रजनन केंद्र कहाँ पर स्थित है ये बताओ आप। सुअर प्रजनन केंद्र है हिसार में। ठीक है, तो कोई भी प्रजनन केंद्र आए और ऑप्शन में आपको याद न हो तो आप कौन सा ऑप्शन पे टिक करोगे? हिसार पे। ठीक है, तो हिसार में क्या है? सुअर प्रजनन केंद्र। और पशुओं के परिवार से भी क्वेश्चन आ जाए, पशुओं के परिवार, ठीक है, तो पशुओं के परिवार से क्वेश्चन आ जाए तो पशुओं में देखो पशु और भैंस, पशुओं में क्या होता है? भैंस। भैंस का कौन सा परिवार है? बोविड परिवार। भैंस कौन से परिवार से संबंधित है? बोविड परिवार से। सुअर कौन से परिवार से संबंधित है? सीडी परिवार। ठीक है, ऊंट कौन से परिवार से संबंधित है? ऊंट कैमेलिडी, कैमेलिडी परिवार से संबंधित है। और घोड़े कौन से परिवार से संबंधित हैं? घोड़े हैं इक्विडी परिवार। घोड़े कौन से परिवार से संबंधित हैं? इक्विडी परिवार से संबंधित हैं। कौन? घोड़े। ठीक है, तो ये आज के लिए इतना ही काफ़ी है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग क्या पढ़ेंगे? पशुओं के रोग पढ़ेंगे। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.